नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का फिर से स्वागत है NewsClick के शो Daily राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। Lakhimpur हत्याकांड में आशीष की गिरफ्तारी के बाद गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा की बर्खास्तगी और गिरफ्तारी के लिए किसान संगठनों और विपक्ष ने बढ़ाया दबाव। देश के कई राज्यों में कोयले का संकट, मध्य प्रदेश के चार पावर प्लांट में कोयले की भारी कमी। बिहार में वायरल फीवर की चपेट में बच्चे, कोविड और चमकी बुखार की तरह लाचार स्वास्थ्य व्यवस्था। तमिलनाडु में हुआ मास वैक्सीनेशन, 25 लाख लोगों का रहा टारगेट। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। एक्टिव मरीजों की संख्या 215 दिन में सबसे कम। Lakhimpur खीरी हत्याकांड मामले के आरोपी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे Ashish Mishra की गिरफ्तारी के बाद क्राइम ब्रांच ने 12 घंटे पूछताछ की। पुलिस का कहना था कि Ashish Mishra जांच में सहयोग नहीं कर रहा था, इसलिए उसे अरेस्ट कर लिया गया है। इसके बाद हत्या आरोपी Ashish Mishra को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया। Ashish Mishra के वकील के तर्कों के बाद भी कोर्ट ने Ashish Mishra को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। इसके बाद किसान संगठनों ने आशीष के पिता अजय मिश्रा की गिरफ्तारी और बर्खास्तगी की मांग तेज कर दी है। साथ ही किसानों ने तिकोनिया में अंतिम अरदास की तैयारी शुरू कर दी है। इसके अलावा कल देश भर में किसान शहीद दिवस मनाया जाएगा। संयुक्त किसान मोर्चा ने मांग की है, अगर सरकार आंदोलन खत्म करना चाहती है तो गृह राज्य मंत्री से इस्तीफा लेने के साथ उन पर 120 बी का केस दर्ज किया जाए। इसके साथ ही आरोपी की गिरफ्तारी हो। अगर ऐसा नहीं होता है तो 12 अक्टूबर को अगली रणनीति तय की जाएगी। सरकार हिंसा पर उतारू हो गई है, जिसका जवाब हम संघर्ष के जरिए देंगे। Lakhimpur की घटना के बाद 10 महीने से जारी किसान आंदोलन ने भी जोर पकड़ लिया है। किसानों ने आने वाले समय में कई महापंचायतों का ऐलान किया है। इसके अलावा Lakhimpur की घटना के खिलाफ आज महाराष्ट्र सरकार ने 11 अक्टूबर को पूरा Maharastra Bandh कर विरोध जाहिर किया। आपको बता दें कि हाल ही में सीसीटीवी फुटेज जारी हुआ है, जिससे घटना के दिन की कई चीजें साफ होती नजर आई हैं। अमर उजाला में छपी खबर के अनुसार इस सीसीटीवी फुटेज में Ashish Mishra को थार गाड़ी में बैठते हुए देखा जा सकता है। न्यूज़क्लिक आपको इस पर और जानकारी देता रहेगा। देश भर के कई राज्यों से कोयला संकट की खबरें आ रही हैं। Uttar Pradesh में कोयले की कमी बताई जा रही है और साथ में ही मध्य प्रदेश में भी यही हाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सत्ता संभालते ही बिजली उत्पादन बढ़ाने के लिए ऐसे ऐसे कारनामे किए जिससे कि आज प्रदेश को बिजली संकट से जूझना पड़ रहा है। उनके नीतिगत फैसलों का परिणाम ही है कि कोयले की कमी के कारण पावर प्लांटों में बिजली का उत्पादन कम हो गया है। कई संयंत्र तो ठप पड़े हैं, तो किसी किसी प्लांट में कोयले की भारी कमी हो गई है। यहाँ के सिंगाजी में दो दिन का कोयला स्टॉक बचा हुआ है, जबकि नियमों के अनुसार प्रत्येक प्लांट में कम से कम पंद्रह दिन का कोयला स्टॉक में होना चाहिए।
बिना सोचे समझे शिवराज सरकार ने जहां-जहां संयंत्र स्थापित किए, वहां दूर-दूर तक कोयला उपलब्ध नहीं है। दूर से कोयला परिवहन पर खर्च बढ़ना, यहां तक कि पावर प्लांट में जितनी कोयले की जरूरत है उतने रैक कोयले के लिए कभी भी रेलवे ट्रैक खाली नहीं मिलेगा। इससे भी बड़ा कारण यह है कि प्रदेश की वित्तीय हालत खस्ता है। प्रदेश सरकार फिलहाल एनटीपीसी का कर्ज भी नहीं अदा कर पा रही है। यहां तक कि किसानों को भी सिंचाई के लिए 10 घंटे बिजली देने का वादा किया गया था, वह भी उन्हें नहीं मिल रही। दूसरी तरफ केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह बताते हैं कि एनडीए सरकार ने 2 करोड़ 80 लाख घरों तक बिजली पहुंचाई है। इससे उत्पादन की तुलना में खपत बढ़ गई है, लिहाजा मांग और आपूर्ति में बड़ा अंतर आ गया है। बिहार के पीएमसीएच के शिशु रोग विभाग में सड़सठ बच्चे भर्ती हैं। साथ ही एनएमसीएच बच्चा वार्ड में भी चौरासी बेड हैं। सभी बेड पर मरीज हैं। पीएमसीएच और एनएमसीएच के अलावा आईजीआईएमएस और पटना एम्स और दानापुर, बिहटा, मसौढ़ी, पालीगंज व बिहटा अनुमंडलीय अस्पताल में भी वायरल फीवर से पीड़ित बच्चों का इलाज चल रहा है। पटना के अलावा मुजफ्फरपुर, सारण, गोपालगंज, सिवान और पश्चिमी चंपारण के शहर से लेकर गांव तक वायरल फीवर की हवा पहुंच चुकी है। हालांकि बुखार से पीड़ित बच्चों की संख्या में कमी आ रही है, मगर बिहार में डेंगू और वायरल फीवर से मासूम बच्चों की मौत होने का सिलसिला थम नहीं रहा। पिछले महीने ही डेंगू और वायरल फीवर की वजह से कई जानें चली गई हैं, जिसमें अधिकांश छोटे-छोटे बच्चे हैं। इससे पहले कोरोना, कोरोना महामारी की दो लहरों का दंश झेल चुके बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने इस साल के कई महीने में ही ऐलान कर दिया था कि उनकी सरकार कोविड की तीसरी लहर से निपटने के लिए तैयार है। लेकिन असलियत में बिहार का हेल्थ सिस्टम इतना लचर है कि इलाज के अभाव में माता-पिता अपने बच्चों को गोद में लिए दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हैं। नौ जिलों में ग्रामीण स्थानीय निकाय चुनाव कुल मिलाकर शांतिपूर्ण रहे और प्रथम चरण में सतहत्तर दशमलव चार तीन प्रतिशत और दूसरे चरण में तिहत्तर दशमलव दो सात प्रतिशत मतदान हुआ। मतदान के दिन 6 और 9 अक्टूबर को पार्टियों के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प की मामूली घटनाएं सामने आई थी। सप्ताह के दौरान ताजा कोविड नाइन्टीन संक्रमणों की संख्या 1500 से नीचे गिर गई है, जबकि टीकाकरण शिविरों का आयोजन जारी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने 10 अक्टूबर को 30,000 केंद्रों में 25 लाख टीकाकरण का लक्ष्य रखते हुए एक सामूहिक टीकाकरण शिविर का आयोजन किया है। राज्य सरकार ने नीट से छूट पाने के अपने प्रयास में विभिन्न राज्य सरकारों से संपर्क किया है। राज्य के एक प्रतिनिधि मंडल ने समर्थन मांगने के लिए केरल के मुख्यमंत्री से मुलाकात की, जबकि मुख्यमंत्री ने अपने 12 समकक्षों को पत्र लिखा है। इस बीच भारतीय जनता पार्टी ने 7 अक्टूबर को पूरे राज्य में सभी दिनों में मंदिर खोलने की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया है।
भारत में एक दिन में कोविड 19 के 18,000 से ज्यादा नए मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमितों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ चालीस हजार हो गई है। पिछले 215 दिनों में एक दिन में सामने आए संक्रमण के ये सबसे कम मामले हैं। वहीं मरीजों के ठीक होने की राष्ट्रीय दर बढ़कर अंठानवे प्रतिशत हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से सोमवार सुबह 8 बजे जारी किए गए ताजा आंकड़ों के अनुसार संक्रमण के एक सौ तिरानवे और लोगों की मौत के बाद मृतक संख्या बढ़कर 4,50,000 से ज्यादा हो गई है। देश में उपचाराधीन मरीजों की संख्या भी कम होकर करीब 2,27,000 रह गई है। यह दर मार्च 2020 के बाद से सबसे कम है। एक्टिव मरीजों की यह संख्या पिछले 209 दिनों में सबसे कम है। पिछले 24 घंटों में एक्टिव मरीजों की संख्या में कुल 3624 की कमी दर्ज की गई है। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण मुहिम के तहत अभी तक कोविड नाइन्टीन रोधी टीकों की पंचानवे करोड़ से अधिक खुराक दी जा चुकी है। आज के Daily राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।